Hello, my all lovely dear students and my all friends. Welcome you all in a science class. I hope आप लोग स्टडी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज आप लोग के बायो की क्लास स्टार्ट हो रही है, क्लास नाइन का the fundamental unit of life. काफ़ी टाइम से आप लोगों का डिमांड था कि बायोलॉजी पढ़ाई जाए क्लास नाइन की, तो आज हम स्टार्ट करेंगे बायोलॉजी का chapter the fundamental unit of life. ठीक है, यानी कि जीवन की मौलिक इकाई क्या है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे हिस्ट्री क्या है इसके, ठीक है, उसके बाद हम उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में आपको सेल के बारे में, ठीक है, सेल के बारे में पूरा बताया गया है। ठीक है, सेल ही आपका क्या है, फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ है, यानी जीवन की मौलिक इकाई क्या है, सेल। और सेल क्या है फ्रेंड्स, एक लैटिन वर्ड है जिसका कि मीनिंग होता है अ लिटिल रूम, एक छोटा कमरा। ठीक है, अब चलिए इसकी हिस्ट्री जान लेते हैं थोड़ी। सेल के बारे में सबसे पहले जिन्होंने पता लगाया 1665 में, 1665 में रॉबर्ट हुक ने, किसने, रॉबर्ट हुक ने इसके बारे में रिसर्च किया। सबसे पहला, ये बहुत ही छोटा रिसर्च था फ्रेंड्स, लेकिन ये साइंस के हिस्ट्री में बहुत बड़ा रोल प्ले किया। ठीक है, इन्होंने क्या किया था, एक स्लाइस ऑफ कार्क, इन्होंने लकड़ी का जो पेड़ होता है उसका जो छाल होती है उसका एक छोटा सा टुकड़ा इन्होंने ले लिया। ठीक है, अब उसके ऊपर इन्होंने अपना जो सेल्फ डिजाइन माइक्रोस्कोप था उससे इन्होंने उसको ऑब्जर्व किया, उसके ऊपर रिसर्च किया। ठीक है, और उसमें इन्हों क्या दिखा, छोटे छोटे बॉक्सेस दिखे, यानी स्ट्रक्चर बॉक्सेस जैसा स्ट्रक्चर दिखा उन्हें, किसमें, उस कॉर्क में, उस जो जो टुकड़ा था, जो छाल था पेड़ का उसमें। ठीक है, और उसे इन्होंने जो नाम दिया उसको नाम दिया इन्होंने सेल। ठीक है, और ये जो बॉक्सेस थे इन्हें इन्होंने सेल कहा, और सेल का ये क्या था, लैटिन वर्ड, और इसके बारे में मैंने बता ही दिया, इसका मतलब होता है अ लिटिल रूम। ठीक है, इसके आगे देखते हैं, what are living organism made up of. जो सजीव है, जो जीवित है, जीवित जीव है, जो भी लिविंग है थिंग्स है, वो कैसे बने हैं, इसके बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स, इस पे कुछ एक्टिविटी दी गई है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये एक्टिविटी ये है, सबसे पहली जो एक्टिविटी है आपकी, let us take a small piece from an onion bulb. आपको प्याज के प्याज का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, ठीक है, small piece of from onion bulb, उसमें से उसमें से आपको क्या करना है, चिमटी की मदद से, ठीक है, चिमटी की मदद से उसका जो स्किन है निकाल, प्याज के अंदर का एक पतली सी वो पॉलीथीन जैसी परत होती है ना, उसे निकाल लेना है आपको, ठीक है। और उस लेयर को आपको तुरंत रख देना है वॉच ग्लास कंटेनिंग वाटर, पानी से भरे हुए ग्लास में, ठीक है, उसे आपको तुरंत रख देना है, जिससे कि वो जो पील है, वो जो छिलका है, जो आपने प्याज का निकाला है छिलका, वो फोल्ड ना हो और ड्राई ना हो, सूखे ना, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद क्या किया गया फ्रेंड्स, उसके बाद इसे एक ग्लास के स्लाइड पे रख, ग्लास के स्लाइड पे एक ड्रॉप वाटर रख के, ठीक है, एक ग्लास का साइड स्लाइड यानी एक कांच का टुकड़ा लेके उस पर एक बूंद वाटर, ठीक है, एक बूंद वाटर का रख के उसके ऊपर ये जो स्मॉल पीस ऑफ पील है ऑनियन का, उसको उस पर रखेंगे, ठीक है। और ये चीज़ ध्यान रखना है कि वो उस पर फ्लैट रहे, यानी उसे मुड़ ना जाए, एकदम फ्लैट होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए आप एक हेयर पेंट ब्रश का यूज़ कर सकते हैं जो हेल्प करेगा ट्रांसफ़र करने को पील से वॉच ग्लास से कांच के टुकड़े पर, ठीक है। अब उस पर हम डाल देंगे सैफ्रॉन सॉल्यूशन। उसके बाद उस पर क्या डाला गया, सैफ्रेनिन सॉल्यूशन, ठीक है। उसके ऊपर डालने के बाद एक दूसरा कांच का टुकड़ा लेके उसको ढक दिया गया, ठीक है। और उस समय ये चीज़ ध्यान रखी गई कि उसमें एयर बल्ब्स यानी जो कोई बबल्स ना हो उसमें, ठीक है। जब उस दूसरे कांच के टुकड़े से उसको ढकेंगे तो ये चीज़ ध्यान देंगे कि उसमें बबल्स ना हो, ठीक है। उसके बाद उसको माइक्रोस्कोप से, ये देखिए आपका माइक्रोस्कोप है, ठीक है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप है ये। उसके बाद उसे माइक्रोस्कोप से दे से उसे ऑब्जर्व करेंगे, देखेंगे कि क्या दिख रहा है आपको, ठीक है। तो जब आप इसे माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो आपको ये स्ट्रक्चर दिखेगा। सी this picture, ये है cells of an onion peel. जो आपने पतला सा जो छिलका आपने रखा था उसको जब आप माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो आपको ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा, ऐसे आपको बॉक्सेस दिखाई देंगे और उसमें ये डॉट, जो ब्लैक डॉट है छोटा-छोटा, ये दिखाई देगा। तो ये जो बॉक्सेस हैं इसे ही कहा गया है सेल्स, ठीक है। और ये जो डॉट है, जो ब्लैक कलर का डॉट दिखाई दे रहा है इस सेल में, उसे कहते हैं न्यूक्लियस, ठीक है। अब इसे आप लोग को ऑब्जर्व करना है, देखना है, और इसे आप सीट पे ड्रॉ भी कर सकते हैं। आप जब माइक्रोस्कोप से इसे देखेंगे तो आप इसे किसी कॉपी पे, किसी सीट पे आप इसे इसके स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं कि आपको उसमें क्या दिख रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। आइए देखते हैं कि इसके बाद क्या समझ में आया। We can try preparing temporary mounts of peels of onions of different size. हम अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट साइज के ऑनियन पील्स को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। What do we observe, हमने क्या ऑब्जर्व किया? Do we see similar structure और डिफरेंट स्ट्रक्चर, ठीक है।
क्या हमने उसमें से एक जैसा स्ट्रक्चर देखा या अलग अलग यानी अगर आप जो पील है ऑनियन का वो अलग अलग साइज में ले लेते हैं, कोई छोटा कोई बड़ा कोई थोड़ा कोई थोड़ा चौड़ा, अलग अलग स्ट्रक्चर का अगर आप ले लेते हैं तो उसको आपको ऑब्जर्व करना है कि क्या उसका जो स्ट्रक्चर है यानी जो सेल का स्ट्रक्चर है वो सिमिलर है या अगर स्ट्रक्चर चेंज है तो सेल का भी स्ट्रक्चर चेंज है। ये चीज़ आपको ऑब्जर्व करनी है, ठीक है। अब उसके बाद हम देखेंगे what are these structures और ये स्ट्रक्चर्स क्या है उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, ठीक है। These structures look similar to each other. जो सेल का जो स्ट्रक्चर होता है वो एक जैसा दिखेगा, ठीक है, एक दूसरे के एक जैसा दिखेगा। Together they form a big structure like an onion bulb. We find from this activity that onion bulbs of different size have similar small structure visible under a microscope. हम जब माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो ऑनियन का जो बल्ब है वो अलग अलग टाइप का, भले उसका साइज अलग अलग हो सकता है लेकिन जो सेल का स्ट्रक्चर है वो सेम रहेगा। और ये छोटे छोटे स्ट्रक्चर जो सेल के छोटे छोटे सेल मिलके ही एक बल, एक ऑनियन बल्ब बनाते हैं, ठीक है, एक कंप्लीट ऑनियन क्रिएट होता है इससे, ठीक है। These small structures that we see are the basic building units of the onion bulb. और ये जो स्मॉल स्ट्रक्चर, ये जो छोटे यानी ये जो सेल हमें दिख रही है, यही है बेसिक यूनिट जिससे ये पूरा ऑनियन बल्ब बना हुआ है, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर है उसे हम कहते हैं cell. Not only onions but all organisms that we observe around are made up of cells. सिर्फ ऑनियन ही नहीं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं हम अपने आसपास देख सकते हैं वो सब किससे मिलके बने हैं, सेल से, ठीक है। However there are also single cell that live on their own. कभी कभी ये होता है, how there are also single cells that live, एक सिंगल मतलब एक कोष के जो जंतु आप पढ़ते हैं ना, जिसमें सिंगल सेल से बने हुए जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनका नाम क्या है, अमीबा। आपका जो अमीबा है, ठीक है, अमीबा क्या है, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, यानी ये एक सेल से बना हुआ है, ठीक है। सिर्फ अमीबा ही नहीं है फ्रेंड्स, अमीबा है, पैरामीशियम है, बैक्टीरिया है, ये सब क्या है, ये वन सेल से, ये सब वन सेल से बने हुए हैं, ठीक है। These organism are called uncellular organism, sorry unicellular organism. और ये जो जीव है ये क्या कहलाते हैं, एक कोशिकीय जंतु, ठीक है। यूनि का मतलब होता है सिंगल, ठीक है, और ऑर्गेनिज्म मतलब प्राणी, जीव, ये आप लोग को पता ही है। On the other hand, many cells group together in a single body and assume different functions in it to form various body parts in multicellular organism. Multi यानी मेनी, ये तो एक कोशिकीय हो गई, लेकिन दूसरी तरफ कई सारी सेल का ग्रुप मिलके एक ग्रुप बनाता है, ठीक है, एक फंक, एक डिजाइन, एक बॉडी एक क्रिएट होती है, ठीक है।
जो अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करती है, ठीक है। जैसे हमारी जो बॉडी है ये एक सेल से मिलके नहीं बनी है, ये क्या है, मल्टी सेल्यू, हम क्या है, मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि इस कई सारे सेल्स मिलके एक पूरा बॉडी हमारा जो बना हुआ है, ठीक है। और इसमें जो फंक्शन है, अलग-अलग सेल का फंक्शन भी अलग-अलग है, यानी जो काम है, क्रियाकलाप है बॉडी के, अलग-अलग सेल का अलग-अलग काम है, ठीक है। Can we find out names of some more unicellular organism, क्या हम पता लगा सकते हैं कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म का, एक कोशिकीय जीव का? अभी ये तो आप लोग पता लगाइएगा, ठीक है। Every multicellular organism has come from a single cell, this is the most important statement. आपका जो मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, यानी जो बहुकोशिकीय जीव है, वो एक सिंगल सेल से ही, यानी एक सिंगल सेल मिलके ही कई सारी सेल, सिंगल सिंगल सेल मिलके एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनाती है, ठीक है। हाउ, कैसे सेल डिवाइडेड टू प्रोड्यूस, अब, अब आप कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, एक सिंगल सेल कई सारे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म कैसे बनाते हैं, तो उसके बारे में बताया जा रहा है। Cells divided to produce cells of their own kind, ये जो कोशिका, ये जो सेल है, ये अपने ही जैसे कई तरीके की कोशिकाओं में क्या होती हैं, सेल्स में डिवाइड हो जाती हैं, ठीक है। All cells thus come from pre existing cells, और जो सभी सेल्स हैं वो एक, एक सेल में, जैसे पहले जो सेल थी, यानी जिस सेल, जो सेल डिवाइड होके कई सारी सेल में चे-, हुई, चेंज हुई, वो सब क्या उनका जो स्ट्रक्चर होता है, उनका जो स्ट्रक्चर होता है वो कम्प्लीटली क्या होता है, एक जैसा होता है, ठीक है। All cells thus come from, वो एक जैसे प्री एग्जिस्टिंग सेल की तरह वो हो जाती हैं, ठीक है। इसलिए कहते हैं एक सेल कई पार्ट पोर्शन में डिवाइड होके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बनाता है, ठीक है। और some organism can also have cells of different kinds, look at the following picture. और कुछ जो जीव हैं उसमें अलग-अलग टाइप की सेल्स होती हैं, ठीक है। हम ह्यूमन बॉडी का देखेंगे, ह्यूमन बॉडी में अलग-अलग टाइप्स के सेल होते हैं। हम क्या है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, मैंने बताया ना, हम बहुकोशिकीय प्राणी हैं। हाउ, ये देखते हैं various cell from the human body. Human body में देखिए ये है स्मूथ मसल सेल है, ये है ब्लड सेल्स, ठीक है। सबका स्ट्रक्चर भी सेम नहीं है, स्ट्रक्चर भी क्या है थोड़ा चेंज। ब्लड सेल्स ऐसा है, स्मूथ मसल सेल्स ये है, ये है आपकी नर्व सेल, ठीक है, ये है बोन सेल, ये है फैट सेल। हम कहते हैं ना बॉडी में फैट जमा हो जाता है तो वो जो सेल होती है वो इस, उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, ठीक है। ये है वो, वोम और ये है स्पर्म। ये क्या है, जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वो ये है, और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बोले तो स्पर्म, ठीक है।
तो ये सारी जो सेल्स हैं ये ह्यूमन बॉडी में अलग अलग टाइप की सेल्स हैं, ठीक है, और ये सब एक ही सेल से बना हुआ है, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। वेट थोड़ा सा और देख लेते हैं। मोर टू नो में cells were first discovered by Robert Hooke in 1665। आप लोग को मैंने बता ही दिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है कि आपको ये याद रखना है कि सेल्स को डिस सेल्स को यानी कोशिका को डिस्कवर सबसे पहले किसने किया, 1665 में रॉबर्ट हुक ने किया, ठीक है। इन्होंने अपने खुद के माइक्रोस्कोप से इसके बारे में ऑब्जर्व किया था, लोगों को बताया था, ठीक है। और उसके बाद आए Leeuwenhoek 1674 with the improved microscope discover the free living cells in pond water for the first time. उसके बाद जो ल्यूवेनहॉक थे 1674 में उन्होंने इम्प्रूव किया विद द इम्प्रूव्ड माइक्रो, उन्होंने जब माइक्रोस्कोप इम्प्रूव्ड होके आए, अपडेटेड माइक्रोस्कोप ये समझ लीजिए आप लोगों ने, उनसे उन्होंने डिस्कवर किया तालाब, पॉन्ड वाटर, तालाब का जो वाटर था उसमें फर्स्ट टाइम लिविंग सेल के बारे में उन्होंने डिस्कवर किया, ठीक है। यही दो पॉइंट्स आप लोग के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे आप लोग याद रखिएगा, बाकी आप लोग पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है। इसमें इसको इतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट वीडियो में हम उसके आगे का पढ़ेंगे, सेल्स के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। जीवन की मौलिक इकाई क्या है, सेल्स, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। Thank you so much for listening me. और अगर आप लोग को कहीं समझ में ना आया तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और अगर आप लोग को इसका हिंदी में भी लेक्चर चाहिए, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट, तो भी आप कमेंट कर सकते हैं, इसका हिंदी मीडियम में भी मैं लेक्चर लेके आऊँगी आप लोगों के लिए, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और क्लास नाइन्थ की आपको मैथ और फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ने के लिए आप आर्य लर्निंग क्लासेस चैनल को विजिट कर लीजिएगा, उस पर आपको प्रॉपर एक एक चैप्टर कंप्लीट कराया जा रहा है, ठीक है। आर्य लर्निंग क्लासेस, उस पर आप लोग विजिट कर लीजिएगा फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के लिए। और बायो आपको इस चैनल पे पूरा कंप्लीट मिलेगा। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, bye bye, have a good day.